नमस्कार। पिछली वीडियो में मैंने आपको राहु पर्वत के विषय में बताया कि हमारे हाथ में राहु पर्वत किस स्थान पे होता है, इसके सीमा क्षेत्र कौन-कौन से हैं। उसके पश्चात मैंने आपको बताया राहु पर्वत बहुत उन्नत स्थिति में हो तो हमारे जीवन के ऊपर क्या-क्या प्रभाव रहते हैं, एकदम दबी हुई स्थिति में हो तो हमारे जीवन पे क्या-क्या प्रभाव रहते हैं, समतल हो, सुंदर हो, सजीव हो तो हमारे जीवन के ऊपर क्या-क्या प्रभाव रहते हैं। इस वीडियो में मैं आपको राहु पर्वत के ऊपर शुभ और अशुभ निशानों के विषय में बताऊंगा कि हमारे हाथ में राहु पर्वत के ऊपर कौन-कौन से निशान शुभ हैं और कौन-कौन से निशान अशुभ हैं और ये हमारे जीवन के ऊपर किस प्रकार के प्रभाव डालते हैं। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि मेरी जानकारी, मेरे वीडियोस आप तक पहुंचते रहे। राहु पर्वत पर निशानों को शुरू करने से पहले एक बार मैं आपको यह बता देता हूं कि हमारे हाथ में राहु पर्वत किस स्थान पे होता है। तो देखिए, जो आपकी ये हृदय रेखा है, यहां से आप इस प्रकार से एक सीधी रेखा खींचिए। जहां से आपका ये अनुष्ठ शुरू हो रहा है, यहां से आप एक सीधी रेखा खींचिए। अब आपकी जो ये मध्यमा उंगली है, जो ये आपकी अनामिका उंगली है, इसको आप दूसरे पोर से इस प्रकार से मोड़िए। जिस स्थान पे ये आकर के गिरेगी वो जो स्थान है उसी को हम राहु पर्वत कहेंगे। तो अगर हम मैं इन दोनों उंगलियों को इस पोर से मोड़ता हूं तो लगभग ये इस स्थान के ऊपर आकर के गिरेंगी और कम से कम इतने भाग को ये कवर कर लेंगी। तो जितना भी इसके भीतर का जितना भी भाग है ये हमारा राहु पर्वत कहलाएगा। तो दोस्तों, हमारा जो ये राहु पर्वत है उसके ऊपर आपको बहुत से निशान देखने को मिलेंगे। कुछ जो निशान होते हैं वो शुभ होते हैं, कुछ जो निशान होते हैं वो अशुभ होते हैं। जो निशान शुभ होते हैं वो कहीं ना कहीं हमारे जीवन के ऊपर प्रकृति की तरफ ले जाते हैं और जो अशुभ निशान होते हैं वो कहीं ना कहीं हमें परेशानियां देते हैं। तो दोस्तों, अब मैं आपको एक एक करके बता देता हूं कि हमारे हाथ के ऊपर राहु पर्वत पे कौन-कौन से निशान शुभ होते हैं और कौन-कौन से निशान अशुभ होते हैं और वो हमारे जीवन के ऊपर किस प्रकार के प्रभाव डालते हैं। तो दोस्तों, शुभ निशानों के अंदर पहला जो निशान आता है वह आता है खड़ी हुई रेखा। तो अगर आप किसी व्यक्ति के राहु पर्वत के ऊपर इस प्रकार से एक खड़ी हुई रेखा देखते हैं तो ये जो रेखा है इसको आप शुभ का सूचक मानेंगे। देखिए, अगर आप ध्यान से देखेंगे तो आपको ये एक प्रकार से एच बनाते हुए नजर आएगी। अगर मैं यहाँ पे आपकी जो हृदय रेखा है और जो ये आपकी बुद्धि रेखा है इसके बीच में से ऐसे देखेंगे तो आपको ये देखने में लगेगा जिस प्रकार एक एच का साइन बना हुआ है। तो ऐसे जो व्यक्ति होंगे उनका जो स्वास्थ्य होता है वो बहुत ही अधिक अच्छा रहता है। ऐसे जो लोग होते हैं बहुत कम बीमार पड़ते हैं। शारीरिक कष्ट ऐसे लोगों को कम होता है। इसके सिवाय ऐसे जो लोग होते हैं उनका मान, सम्मान और प्रतिष्ठा सदैव समाज में बनी रहती है। चतुर और चालाक ऐसे लोग होते हैं। ऐसे जो लोग होते हैं धन धान्य वाले होते हैं। जीवन में इनके कम आतंक आते हैं। अच्छा जीवन ऐसे लोगों का व्यतीत होता है। तो अगर आप किसी व्यक्ति के हाथ में एक रेखा इस प्रकार की बनी हुई देखते हैं तो आप इसको बहुत शुभ का सूचक मानिए। इसके पश्चात अगर आप देखते हैं जो आपकी ये वाली रेखा है, यहाँ पे रुकने की बजाय इस प्रकार से स्थिति चली जाती है और शनि पर्वत तक पहुँच जाती है। तो दोस्तों विश्वास कीजिए, ऐसे जो लोग होते हैं बहुत ही अधिक धनवान होते हैं। इतना धन ऐसे लोगों के पास होता है कि घर में छुपा करके ऐसे जो लोग हैं धन को रखते हैं। गोदामों में ऐसे लोगों के पास जो धन है वो सड़ता रहता है। इतने धनी ऐसे लोग होते हैं। तो ऐसे लोगों के पास किस प्रकार का धन होगा, इसके विषय में भी मैं आपको बता देता हूं। तो देखिए, ऐसे जो व्यक्ति होंगे अपने आधे जीवन तक, लगभग पचास वर्ष की आयु तक ऐसे लोगों के पास एक साधारण जीवन जीने जितने भी पैसे नहीं होते हैं, लेकिन आकस्मिक रूप से अचानक से ऐसे लोगों को धन प्राप्त हो जाता है। तो किस प्रकार से हो सकता है? मान लीजिए किसी व्यक्ति की लॉटरी लग जाएगी, एकदम धन आ जाएगा और मरते समय तक उस व्यक्ति के पास बहुत अधिक धन रहेगा। इसके सिवाय कुछ लोग बेईमानी, चोरी, डकैती करते हैं, जिसकी वजह से ऐसे जो व्यक्ति होंगे बहुत अधिक धन कमा लेते हैं। कोई मोटा हाथ उनका लग जाता है, जिसकी वजह से बहुत अधिक धन ऐसे लोगों के पास रहता है। लेकिन अगर आप किसी व्यक्ति के हाथ में इस प्रकार की रेखा देखते हैं तो विश्वास कीजिए ऐसे लोगों के पास धन का अभाव बिल्कुल नहीं रहता है। ऐसे जो व्यक्ति होंगे मोटर, बंगला, गाड़ी ऐसे लोगों के पास आवश्यक रूप से रहती है। लेकिन ऐसे जो व्यक्ति होंगे हमेशा एक भय वाला जीवन व्यतीत करते हैं, क्योंकि ऐसे जो धन होगा वो कहीं ना कहीं सरकारी विभागों से बचा करके रखा जाता है, छुपा करके रखा जाता है। उस धन को ये जो लोग हैं पूर्ण रूप से बता नहीं सकते हैं कि ये जो धन है इनके पास कहाँ से आया है। तो अगर आप इस रेखा को देखते हैं किसी के हाथ में, तो अगर धन की दृष्टि से देखें तो ये रेखा अच्छी है, लेकिन कहीं ना कहीं ऐसे जो लोग होंगे उनको कानूनी फचड़ों में आवश्यक रूप से पड़ना पड़ सकता है। इसके पश्चात अगर आप देखते हैं किसी व्यक्ति के राहु पर्वत के ऊपर आड़ी रेखाएं हैं। आड़ी रेखाएं कैसे? इस प्रकार से।
तो देखिए, अगर आप किसी व्यक्ति के राहु पर्वत पे इस प्रकार की आड़ी रेखाएं देखते हैं तो कहीं ना कहीं ये जो रेखाएं हैं ये आतंक के विषय में बताती हैं। अर्थात ऐसे जो व्यक्ति होंगे उनके हर कार्य के अंदर हमेशा आतंक आते रहते हैं। ये कोई भी कार्य करेंगे, कोई भी कार्य करेंगे, हर कार्य के अंदर इनको कहीं ना कहीं परेशानियां होती हैं, कोई ना कोई आतंक ऐसे लोगों के हर काम में आता ही आता है। तो अगर आप किसी व्यक्ति के हाथ में आड़ी रेखा को देखें तो इसको आप अशुभ का सूचक मानिए, इसको आप बिल्कुल भी अच्छा ना मानिए। इसके पश्चात अगला जो निशान आता है वह आता है क्रॉस का निशान, क्रॉस। तो अगर आप किसी व्यक्ति के हाथ में इस प्रकार से क्रॉस का निशान देखते हैं जो आपकी हृदय रेखा पे लगा हुआ है और जो आपकी बुद्धि रेखा के बीच में भी लगा हुआ है, अर्थात दोनों रेखाओं को इस प्रकार से जुड़ा हुआ है। तो दोस्तों ये जो निशान है इसको आप बहुत ही अधिक शुभ मानिए। तो देखिए, आपने कहा होगा कि मैंने तो हर पर्वत पे कहा है कि जो क्रॉस का निशान है इसको आप शुभ नहीं मानेंगे, लेकिन राहु पर्वत के ऊपर अगर आप इतना बड़ा क्रॉस का निशान देखते हैं जो कि आपकी बुद्धि रेखा और जो आपकी हृदय रेखा है दोनों को बराबर रूप से जोड़ देता है, तो विश्वास कीजिए ये जो निशान है बहुत ही अच्छा निशान है। इस निशान का मतलब है balance of mind and balance of heart, अर्थात ऐसे जो लोग होते हैं इनके हृदय और जो इनकी बुद्धि होती है वो एक साथ कार्य करती है। ऐसे जो व्यक्ति होते हैं डिसीजन मेकर्स होते हैं, अर्थात ऐसे जो व्यक्ति होंगे उन वो जो भी डिसीजन लेंगे अपने दिल और जो अपनी उनकी बुद्धि है उसको पूर्ण रूप से उपयोग करके डिसीजन लेते हैं। ऐसे जो लोग होते हैं उनके द्वारा लिए गए डिसीजन जो होते हैं उसमें कोई कमी कभी रहती नहीं है। बड़े-बड़े नेताओं के हाथ में आपको इस प्रकार का क्रॉस का निशान नजर आएगा। तो अगर आप किसी व्यक्ति के हाथ में इस प्रकार के क्रॉस का निशान देखते हैं जो कि बुद्धि रेखा और आपकी हृदय रेखा के बिल्कुल सेंटर में है, बड़ा निशान है, तो विश्वास कीजिए ऐसे लोगों के जीवन के अंदर कोई कमी नहीं रहती है। धन कितना होता है, विश्वास कीजिए धन जितनी इनको आवश्यकता होती है उतना धन ऐसे लोगों के पास रहता है। नेता होते हैं ऐसे लोग, बड़े-बड़े पदों के ऊपर ऐसे लोग होते हैं, दूसरे जो व्यक्ति होते हैं ऐसे व्यक्तियों का अनुसरण करते हैं। तो अगर आप किसी व्यक्ति के हाथ में राहु पर्वत के ऊपर इतने बड़े क्रॉस का निशान देखते हैं तो विश्वास कीजिए ये जो निशान है इसको आप बहुत ही अधिक शुभ का सूचक मानिए। इसके पश्चात अगर आप देखते हैं किसी व्यक्ति के राहु पर्वत के ऊपर इस प्रकार से छोटे छोटे क्रॉस के निशान बने हुए हैं। तो अगर आप किसी व्यक्ति के हाथ में इस प्रकार के क्रॉस के साइन देखते हैं तो अब आप ये नहीं कह सकते हैं कि ये जो क्रॉस के निशान है बहुत ही अधिक शुभ निशान है। देखिए, ऐसे जो निशान होते हैं ये कहीं ना कहीं आतंक के सूचक हैं। ये जो निशान है कहीं ना कहीं शारीरिक कष्टों के सूचक होते हैं। ऐसे व्यक्तियों के बहुत अधिक नुकसान होते रहते हैं, बीमार ऐसे लोग रहते हैं, कई प्रकार की परेशानियां ऐसे लोगों के जीवन काल में सदैव लगी रहती हैं। कहीं कहीं ना कहीं ऐसे जो लोग होते हैं बहुत अधिक चिड़चिड़े स्वभाव वाले भी होते हैं। बेईमानी, चोरी, ठगी करना ऐसे लोगों की आदत रहती है। तो अगर आप किसी व्यक्ति के हाथ में इस प्रकार के छोटे छोटे क्रॉस के साइन देखते हैं तो इसको आप अशुभ का सूचक मानिए। इसके पश्चात अगला जो निशान आ जाता है वह आता है त्रिभुज का निशान। त्रिभुज इस प्रकार से त्रिभुज का निशान। तो दोस्तों, अगर आप किसी व्यक्ति के हाथ में ये त्रिभुज का निशान राहु पर्वत के ऊपर देखते हैं तो आप इसको बहुत ही अधिक शुभ का सूचक मानिए। ऐसे जो व्यक्ति होंगे खूब धन धान्य वाले होते हैं, समझदार ऐसे लोग होते हैं। राजनीति का ये निशान है, इसी कारण से ऐसे जो लोग होते हैं राजनीति के क्षेत्र में जाते हैं। अच्छे बड़े राजनेता ऐसे लोग होते हैं। भाषण देने की कला ऐसे लोगों के अंदर होती है। इस प्रकार का भाषण ऐसे लोग दूसरे व्यक्तियों को देंगे कि लोग बैठ करके इनकी बात को सुनते हैं। ये जो निशान है कहीं ना कहीं राहु पर्वत के ऊपर बहुत ही अधिक शुभ होता है। आप इसको राहु पर्वत के ऊपर बहुत ही अधिक शुभ मानेंगे। ये जो निशान है ये शुभ का सूचक है। इसके पश्चात अगला जो निशान आता है वह आता है त्रिशूल का निशान। त्रिशूल इस प्रकार से। तो देखिए, त्रिशूल का निशान किसी भी पर्वत के ऊपर हो, इसको आप शुभ का सूचक मानिए। अगर ये राहु पर्वत के ऊपर है तो ये भी बहुत ही अधिक शुभ होता है। ऐसे जो व्यक्ति होते हैं भक्ति भाव वाले होते हैं। अगर आप किसी व्यक्ति के हाथ में राहु पर्वत के ऊपर त्रिशूल का निशान देखते हैं तो ऐसे जो व्यक्ति होते हैं कई प्रकार की उपासनाएं ऐसे लोग करते हैं। ऐसे जो लोग होते हैं धर्म के कार्यों में, दान दक्षिणा में सदैव आगे रहते हैं। ऐसे जो लोग होंगे कई प्रकार के दान और दक्षिणाएं ऐसे लोग करते हैं। कई प्रकार की धार्मिक यात्राओं पे ऐसे जो लोग हैं वो जाते हैं। इसके सिवाय त्रिभुज के विषय में मैंने आपको जितने भी गुण बताए वो सभी ऐसे व्यक्तियों के पास भी आवश्यक रूप से होते हैं। अर्थात ऐसे लोगों के पास भी धन का कोई अभाव नहीं होता है। मान, सम्मान और जो प्रतिष्ठा होती है ऐसे व्यक्तियों की समाज में बनी रहती है। तो अगर आप किसी व्यक्ति के हाथ में राहु पर्वत के ऊपर यह त्रिशूल का निशान देखें तो आप इसको बहुत ही अधिक शुभ का सूचक मानिए।
इसके पश्चात अगला जो निशान आता है वह आता है चतुर्भुज का निशान, square. तो देखिए square का जो निशान है इसको भी हम हर पर्वत के ऊपर बहुत ही अधिक शुभ मानते हैं। ये जो निशान है ये एक सुरक्षा कवच है। तो आपके राहु पर्वत के ऊपर अगर कोई भी कमी है तो ये जो निशान है ये इस कमी को समाप्त कर देगा। जिस प्रकार मैंने अगर आपको बताया कि यहां से अगर किसी व्यक्ति के आड़ी रेखाएं रहती हैं तो वो कहीं ना कहीं आतंक का सूचक होती हैं, लेकिन अगर आप इसी रेखा के ऊपर ये चतुर्भुज का निशान देखेंगे तो विश्वास कीजिए ऐसे जो लोग होंगे इनके जीवन में, इनके किसी भी कार्य में कोई भी आतंक नहीं आएगा। हर आतंक से, हर शारीरिक कष्ट से ये जो चतुर्भुज का निशान है इनकी सुरक्षा प्रदान करेगा। तो अगर आप किसी व्यक्ति के हाथ में राहु पर्वत के ऊपर या किसी भी पर्वत के ऊपर ये चतुर्भुज का निशान देखते हैं तो इसको आप बहुत ही अधिक शुभ का सूचक मानिए। इसके पश्चात अगला जो निशान आता है वह आता है तिल, तिल का निशान। तो अगर आप किसी व्यक्ति के राहु पर्वत के ऊपर ये तिल का निशान देखते हैं तो इसको आप शुभ का सूचक मानिए। देखिए ऐसे जो लोग होते हैं खूब धन धान्य वाले होते हैं, अर्थात ऐसे जो लोग होंगे इनके पास धन का अभाव नहीं होता है। मोटर, गाड़ी, बंगला, पैसा, ऐसे जो लोग होते हैं इनके पास भरपूर मात्रा में रहता है। तो अगर आप किसी व्यक्ति के राहु पर्वत के ऊपर ये तिल का निशान देखते हैं तो इसको आप शुभ का सूचक मानिए। इसके पश्चात अगला जो निशान आ जाता है वह आता है जाली का निशान। जाली इस प्रकार से तीन रेखाएं और इसके ऊपर चार रेखाएं। तो अगर आप इस प्रकार के जाली का निशान किसी व्यक्ति के राहु पर्वत पे देखते हैं तो इसको आप अशुभ का सूचक मानेंगे। देखिए जाली का निशान आपको कहीं भी देखने के लिए मिले इसको आप अशुभ का सूचक मानिए। देखिए ऐसे जो लोग होंगे कहीं ना कहीं राहु के जो गुण होंगे ऐसे व्यक्तियों के अंदर बहुत अधिक होते हैं, अर्थात ऐसे जो व्यक्ति होंगे धोखेबाज किस्म के होंगे, चोरी चकारी करने वाले होंगे, दूसरे व्यक्तियों को अपमानित करने वाले होंगे, मारकाट करने वाले होंगे, लड़ाई झगड़े करने वाले होंगे, जिसके कारण कोई ना कोई गलत कार्य ऐसे लोग करेंगे जिसकी वजह से इनको दंड भोगना पड़ता है। तो ये जो निशान है ये दंड का सूचक है। तो अगर आप किसी व्यक्ति के हाथ में इस प्रकार के जाली का निशान देखते हैं तो कहीं ना कहीं ऐसे जो व्यक्ति हैं वो दंड प्राप्त करते हैं, अर्थात ऐसे जो व्यक्ति होते हैं उनको कोई ना कोई दंड आवश्यक रूप से अपने जीवन में प्राप्त होता है, क्योंकि ऐसे जो व्यक्ति होंगे कोई ना कोई गलत कार्य अपने जीवन में करते हैं। तो अगर आप किसी व्यक्ति के हाथ में इस प्रकार का जाली का निशान देखें तो आप इसको अशुभ का सूचक मानिए। इसके पश्चात अगला जो निशान आता है वह आता है yav का निशान, अर्थात आंख का निशान, yav.
तो अगर आप ये yav का निशान राहु पर्वत के ऊपर देखते हैं तो इसको आप अशुभ का सूचक मानिए। ऐसा जो व्यक्ति होगा उसके अंदर कहीं ना कहीं राहु से संबंधित जो रोग हैं वो हो जाते हैं। तो राहु से संबंधित रोग कौन से होंगे? तो ऐसे व्यक्तियों को ऐसे रोग हो जाते हैं जिनका जो इलाज है वो डॉक्टर के पास होता ही नहीं है। अर्थात ऐसे जो व्यक्ति होंगे ऐसे रोगों से पीड़ित हो जाते हैं जिनका सम, जिनका कोई इलाज नहीं होता है। इसके सिवाय ऐसे जो लोग होते हैं कहीं ना कहीं ऐसे व्यक्तियों की दुर्घटनाएं बहुत अधिक होती हैं, शारीरिक कष्ट जो होते हैं ऐसे लोगों को बहुत अधिक होते हैं। इसके सिवाय चमड़ी से संबंधित रोग और मानसिक परेशानी का रोग ऐसे लोगों को आवश्यक रूप से होता है। तो अगर आप ये yav का निशान आप राहु पर्वत के ऊपर देखते हैं तो इसको आप अशुभ का सूचक मानिए। इसके पश्चात अगला जो निशान आता है वह आता है वृत्त का निशान। वृत्त, देखिए वृत्त का जो निशान है इसको भी आप राहु पर्वत के ऊपर अशुभ मानिए। अगर आप किसी व्यक्ति के हाथ में राहु पर्वत के ऊपर ये वृत्त का निशान देखते हैं तो ऐसे जो व्यक्ति होते हैं नेत्र संबंधित रोग ऐसे लोगों को हो जाते हैं, रक्त संबंधित विकार भी ऐसे लोगों के अंदर रहते हैं। तो अगर आप किसी व्यक्ति के हाथ में राहु पर्वत के ऊपर ये वृत्त का निशान देखते हैं तो इसको भी आप अशुभ का सूचक मानिए। इसके पश्चात अगला जो निशान आ जाता है वह आता है मछली का निशान। देखिए इस प्रकार से। तो अगर आप इस प्रकार का निशान राहु पर्वत के ऊपर देखते हैं तो इसको भी आप बहुत ही अधिक शुभ का सूचक मानिए। मैंने त्रिभुज के विषय में और Trishul के विषय में जितने शुभ संकेत आपको दिए वो सभी के सभी जो संकेत मैंने Trishul और त्रिभुज के विषय में जितना भी आपको बताया वो सभी के सभी गुण इसके अंदर भी डाल दीजिए। अर्थात ऐसे जो व्यक्ति होंगे धन धान्य वाले होते हैं, समाज में ऐसे लोगों की मान प्रतिष्ठा रहती है, खूब भक्ति भाव वाले होते हैं, समाज में, राजनीति के क्षेत्र में हर जगह पर ऐसे जो लोग हैं अपना नाम बनाते हैं, खूब चतुर और चालाक ऐसे लोग होते हैं। धन धान्य का कोई ऐसे लोगों के पास अभाव नहीं रहता है, जीवन में इनके आतंक कम रहते हैं, शारीरिक कष्ट और भी ऐसे लोगों को कम रहते हैं। तो अगर आप ये मछली का निशान राहु पर्वत के ऊपर देखते हैं तो इसको आप बहुत ही अधिक शुभ का सूचक मानिए। इसके पश्चात अगला जो निशान आता है वह आता है झंडे का निशान। झंडा, देखिए ये जो झंडे का निशान है किसी भी पर्वत के ऊपर हो, किसी भी रेखा के ऊपर हो, इसको आप बहुत ही अधिक शुभ मानिए। अगर राहु पर्वत के ऊपर ये जो झंडे का निशान है, ये बना हुआ है, तो इसको भी आप बहुत ही अधिक शुभ मानिए। ऐसे जो व्यक्ति होते हैं धर्म के कार्यों के अंदर बढ़ चढ़कर भाग लेते हैं, धार्मिक प्रवृत्ति वाले ऐसे लोग होते हैं, खूब दान दक्षिणा करने वाले होते हैं। ऐसे लोगों के पास भी धन धान्य का कभी कोई अभाव नहीं होता है। मान सम्मान और प्रतिष्ठा ऐसे लोगों की रहती है। ऐसे जो लोग होते हैं अच्छे प्रवक्ता होते हैं, अर्थात अच्छा बोलने वाले होते हैं। अन्य लोग इन लो-, इन व्यक्तियों का अनुसरण करते हैं। तो अगर आप किसी व्यक्ति के हाथ में इस प्रकार का झंडे का निशान देखते हैं तो आप इसको भी बहुत अधिक शुभ मानेंगे। तो दोस्तों, इस प्रकार मैंने आपको बताया कि राहु पर्वत के ऊपर कौन-कौन से निशान शुभ होते हैं और कौन-कौन से निशान अशुभ होते हैं और ये हमारे जीवन के ऊपर कौन-कौन से प्रभाव डालते हैं। तो अब हम इस वीडियो को यहीं पे विश्राम दे देते हैं। मुझे लगता है आवश्यक रूप से आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी।
तो अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो आप इसको लाइक कर सकते हैं, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं।
फिर से मिलते हैं अगली वीडियो में एक नए विषय के साथ। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद। धन्यवाद।